हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो दोस्तों आज हम आपसे बात करने वाले हैं Vande Metro Train के बारे में। और आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि Vande Metro Train है क्या, ये कब तक आने वाली है, इसका इंटीरियर क्या है, इसके रूट्स क्या होने वाले हैं और ये एक नॉर्मल मेट्रो या फिर आर आर टी एस की जो ट्रेन है उससे किस हद तक जो है ये ट्रेन अलग होने वाली है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है RAHUL और आप देख रहे हैं RAIL JOURNEY WITH RAHUL। दोस्तों जब 2023 का रेल बजट पास हुआ था तो उसमें कई चीज़ों के साथ वंदे साधारण एक्सप्रेस, Vande Metro Train और वंदे भारत एक्सप्रेस का जो स्लीपर वर्जन है, इन सभी की बात जो है सामने आई थी। तो वंदे साधारण एक्सप्रेस जो कि अब अमृत भारत ट्रेन के नाम से जानी जाती है, ये तो जो है कम्प्लीटली तैयार हो गई है और तैयार होकर अब ट्रैक पर चलने भी लगी है। तो देखिए, अगर हम Vande Metro Train की बात करें तो ये ट्रेन जो है एक मेट्रो टाइप की ट्रेन होने वाली है। अगर हम बात करें इसकी डिस्टेंस की तो इस ट्रेन को जो है वो ऑफिशियली बताया गया है, रेल मंत्री जो है अश्विनी वैष्णव ने इसे क्लियरली बताया है कि ये ट्रेन जो है वो लगभग 100 से 120 किलोमीटर के अंदर अंदर जो है इसको चलाया जाएगा। और मेनली इसका जो पर्पस रहेगा वो ये रहेगा कि दो शहरों के बीच जो है फास्ट कनेक्टिविटी जो है दी जाए।
There will be two new concepts. First concept is of Vande Metro. Vande Metro is a concept of regional rail. For example, in Europe you have seen between two cities which are close by, something like 50, 60, 70, less than 100 kilometer. There you will see almost very frequently moving trains between those two cities. So in a, in a sense, those two cities get connected like one city.
और ये ट्रेन जो है वो अगर हम दिन दिन की बात करें तो कम से कम 2 से 4 चक्कर जो है वो लगाने वाली हैं उस रूट पर। तो ये जो है जो पैसेंजर्स हैं जो डेली कहीं वर्क करते हैं या फिर अपनी जॉब वगैरह पर जाते हैं, रोज़मर्रा वाले पैसेंजर जो हैं, तो उनके लिए ये जो है काफ़ी हद तक सही ट्रेन होने वाली है। और अब हम बात करते हैं इसके इंटीरियर वगैरह की। तो इसका इंटीरियर जो है अभी इसके बारे में कुछ खास तस्वीरें नहीं आई हैं, जो कुछ है मैं आपको दिखा रहा हूँ, अभी कुछ खास लुक नहीं आया है जिससे हम क्लियरली कुछ नहीं कह सकते हैं कि इसका इंटीरियर जो है वो किस हद तक होने वाला है। वैसे ये एक मेट्रो ट्रेन है तो ये एक मेट्रो टाइप की ही ट्रेन होने वाली है। और बात करें अगर हम नॉर्मल मेट्रो से या फिर जो आर आर टी एस की बस है तो उससे जो है ये किस हद तक अलग होने वाली है। तो देखिए जो आर आर टी एस की ट्रेन है उसमें जो है दो स्टैंडर्ड के कोच रखे गए हैं, एक जो है इकोनॉमी टाइप का है, दूसरा जो है प्रीमियम लेवल का है। लेकिन ये एक मेट्रो ट्रेन है और इसमें जो है सारे कोचेज जो है वो नॉर्मल बेस में होने वाले हैं, सभी कोच जो है वो बिल्कुल एक जैसे होने वाले हैं। हाँ, इसका इंटीरियर का लुक कैसा होगा ये तो अब आने के बाद ही पता चलेगा। अभी जो है कुछ इस तरह का लुक जो है वो सामने आया है जिसमें आप मोटा-मोटा जो है वो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कैसा कुछ जो है इसका इंटीरियर होने वाला है। वैसे अगर हम बाहर की बात करें तो ये जो है इसका जो कलर है, इसका जो टेक्सचर है, ये बिल्कुल वंदे साधारण एक्सप्रेस की तरह ही होने वाला है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे जो है वो हो सकता है। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि ये ट्रेन जो है वो कब तक आने वाली है। तो देखिए ये जो तीनों ट्रेनें थीं जिसमें हम वंदे साधारण एक्सप्रेस की बात करें या फिर वंदे मेट्रो या फिर Vande Bharat का जो स्लीपर वर्जन है, इनका जो डेट रखा गया था वो अराउंड 2024 के आसपास रखा गया था। तो दोस्तों इस साल के स्टार्टिंग में ही वंदे साधारण एक्सप्रेस मतलब हम जो अमृत भारत ट्रेन है वो तो लॉन्च हो चुकी है। अब बारी है Vande Metro की। तो ये ट्रेन जो है लास्ट जनवरी या फिर फरवरी के स्टार्ट में जो है आपको देखने को मिलने वाली है, क्योंकि ये भी जो है लगभग लगभग जो है तैयार हो चुकी है और जल्द ही ये जो है आपको इंडियन रेलवे ट्रैक पर जो है देखने को मिलने वाली है। बात करें इसकी स्पीड की तो इसकी स्पीड जो है 160 किलोमीटर पर आवर की होने वाली है। अब देखने वाली बात ये होगी कि इसको जो है रेलवे किस स्पीड पर जो है ऑपरेट करता है। और हम बात करें स्लीपर Vande Bharat की तो वो जो है अराउंड मार्च 2024 के आसपास जो है वो भी ट्रेन जो है आपको देखने को मिलने वाली है। तो दोस्तों ओवरऑल ये जो ट्रेन है ये एक मेट्रो टाइप की ट्रेन है जिसको कम दूरी के लिए जो है चलाया जा रहा है, जिससे दो शहरों के बीच जो है फास्ट कनेक्टिविटी दी जा सके। दोस्तों इसके रूट के बारे में आपके बात करूं तो इसका रूट जो है कुछ इस तरह का रखा जाएगा जो 100 120 किलोमीटर के अंदर हो और उस रूट पर जो है इसको चलाया जाएगा जहां पर ज़्यादा पैसेंजर्स जो हैं इसको मिल सकें। और ऐसे रूट होंगे जहां पर जो है Vande Bharat जैसी ट्रेन को वहां चलाना सही नहीं होगा, तो स्पेशली रेलवे जो है उसको ऐसे रूट जो है इसको चुनने वाला है। अब जब तक कोई ऑफिशियली डिक्लेयर नहीं होता तो मैं क्लियरली जो है ऐसा कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि देखिए अगर आपको ध्यान होगा तो जो वंदे साधारण एक्सप्रेस ट्रेन है उसको पहले जो है मुंबई से पटना या फिर मुंबई से नई दिल्ली के बीच इस तरह से जो है रूट की बातें जो है सामने आ रही थी कि ये जो ट्रेन है वो इस रूट पर चलने वाली है। तो फाइनली जो है जब ये ट्रेन लॉन्च हुई तो पता चला कि ये ट्रेन जो है वो अयोध्या से दरभंगा के बीच चलने वाली है या फिर दिल्ली से दरभंगा के बीच चलने वाली है। तो ऐसा कुछ जो है हो सकता है, तो इसलिए हम क्लियरली किसी रूट को जो है एग्जैक्टली नहीं कह सकते हैं कि कहाँ पर ये ट्रेन जो है रेलवे चला सकता है। दोस्तों फिलहाल आज की वीडियो में इतना रखते हैं। आई थिंक आपको ये जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी और अगर ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। तो दोस्तों फिलहाल मिलते हैं आप जल्दी कैसे नई वीडियो में, तब तक के लिए जय Hind and God bless you all.